दोस्तो आज के इस नए वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी के भी call recordings अपने फोन में कैसे सुन सकते हैं दोस्तो ये 2020 की सबसे नई ट्रिक है दोस्तो अगर आप इस ट्रिक का यूज करोगे तो आप किसी के भी call recordings अपने फोन में सुन सकते हैं लेकिन दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक disclaimer देना चाहूंगा दोस्तो इस ट्रीक का आप गलत इस्तमाल मत किजे दोस्तो अगर आप इस ट्रीक का गलत इस्तमाल करेंगे तो मेरा वीडियो का बनाने का जो भी मकसद है वो पूरा खतम हो जाएगा तो दोस्तो आप इस वीडियो का गलत इस्तमाल मत किजे दोस्तो इस वीडियो शुरू करने में मैं आपको दो steps बताऊंगा तो आपको फॉलो करने है दोस्तों आपको सबसे पहले इस वीडियो को यहां से लाइक कर देना है और दोस्तों इस वीडियो को लाइक करने के बाद इस चैनल को लाल बटन को तबा कर इसे सब्सक्राइब कर देना है और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद आपको यहां नीचे कमेंट करनी है दोस्तों आपको यहां कमेंट करनी है अपना नाम जैसे कि अगर आपका नाम साम है तो आपका नाम डालना है दोस्तों यहां कॉल रिकॉर्डिंग्स ऐसी करके आपको कमेंट कर देनी है दोस्तों अगर आप इस कमेंट मतलब नहीं करेंगे तो यह ट्रीक दोस् प्रूर कर देनी है और दोस्तों ये कमेंट करने के बाद आपको दूसरी स्टेप फॉलो करनी है दोस्तों वो स्टेप यही है आपको अपनी मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है दोस्तों ये विवो वाइबारा मोबाइल है तो आप देख सकते हैं मतलब सेटिंग्स ओपन हो गई है तो आपको अपनी मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है दोस्तो आप जैसे ही मोबाइल के सेटिंग्स में गए तो आपको स्क्रोल करना है दोस्तो आप जैसे ही स्क्रोल करेंगे तो आपको यहां नीचे एक सेटिंग्स दिखेंगे तो आप यहां देख सकते है जैसे कि more settings तो दोस्तो आपको more settings में जाना है दोस्तो आप जैसे ही इस more settings में जाएंगे आपके सामने बहुत सारे options आएंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तो आपको नीचे scroll करके आना है दोस्तो जैसे ही आप नीचे scroll करकर आएंगे तो आपको यहाँ नीचे एक developer options करके आपको नीचे एक step मिलेगी दोस्तो आपको इस developer options को ऐसे click करना है और दोस्तो आप जैसे ही इसे click करेंगे वो developer options आपके सामने open हो चुका होगा दोस्तो आपको यहाँ कुछ नहीं करना जो developer options है उसे आपको on कर देना है और दोस्तो जैसे ही on किया तो आपको यहां पूछेगा allow करने के लिए तो आपको यहां से उसे ok कर देना है तो दोस्तो on करने के बाद आपको इसे फिर से off कर देना है तो आप यहां उपर देख सकते थे कि मतलब अभी developer mode on हो चुका था तो दोस्तो आपको यह settings तो 100% करनी है अगर आप यह settings on नहीं करोगे तो यह trick काम नहीं करेगी तो दोस्तो आपको दूसरी step follow करनी है वो यही है कि आपको अपने mobile के dialer pad में आना है दोस्तो अगर आप true caller या फिर कोई दूसरा app इस्समाल करते हो तो यह trick काम नहीं करेगी तो आपको अपने mobile के dialer में आना है दोस्तो अब जैसे ही यहां आएंगे तो आपको यहां अपने dial pad में आना है और दोस्तो यहां आकर आपको एक code dial करना है दोस्तो यह code ही वो बहुत important trick है दोस्तो अगर आप इस code का इस्तमाल नहीं करोगे तो ये trick काम नहीं करेगी तो आपको यहां आना है और दोस्तो आपको यहां एक code डालना है दोस्तो आप देख सकते ही जैसे कि आपको यहां code डालना है तो आपको डालना है star 420 और आपको यहां star डालना है स्टार डालना है दोस्तों आप इसका करने के बाद आपको यहां आप जिस بھی विक्ति का call recording सुनना चाहते हैं उसका आपको यहां number डालना है जो मैं randomly मतलब कोई भी सिलिक कर रहा हूँ दोस्तों number complete होने के बाद आपको यहां से hash लगाना है औरrustो हैश लगाने के बाद आपको यहां से कॉल कर देना है दोस्तो आप यहां से जिसे ही कॉल करेंगे तो मतलब आपनी जिस भी यहां नमबर डाला है उसके सारे की सारे कॉल्स अपने मॉबाइल में आएंगे दोस्तो वो सारे की सारे कॉल्स उसके मोबाइल पर भी आएंगे और आपकी मोबाइल पर भी आएंगे तो आप उसकी रियल और लाइव जो भी कॉल रेकॉर्डिंग्स होगी तो आप अपने फोन में सुन सकते हैं दोस्तों ये बहुत मतलब 2020 की सबसे नई ट्रीक है अगर आप इस भी ट्रीका इस्तमाल करोगे तो मतलब आप 100% किसी के भी लाइव रेकॉर्डिंग्स सुन सकोगे दोस्तों आप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत बोलना